अमेरिका और नेटो देशों का आकलन यह है कि रूस अब किसी भी वक्त अगले चंद हफ्तों में नहीं, अगले चंद दिनों में यूक्रेन पर हमला करने वाला है। इसीलिए अमेरिका, इंग्लैंड, इजराइल, नेटो के अधिकारी समेत कई राजनयिक और दूतावासों ने कीव से अपने अधिकारियों को हटा लिया है। या तो वो लेविव और सुरक्षित इलाकों में पोलैंड के बॉर्डर के पास चले गए हैं या फिर ब्रसेल्स अब पहुंच गए हैं। भारत ने भी यूक्रेन में पढ़ रहे भारतीय छात्र छात्राओं से कुछ समय के लिए सुरक्षित भारत लौट आने के लिए कहा है और इसके लिए बाईस, चौबीस और छब्बीस फरवरी को एयर इंडिया विशेष विमान उड़ा रहा है। जरूरत पड़ने पर चार्टर्ड फ्लाइट्स और एयर ब्रिज की स्थापना भी की जाएगी।
रूस के साथ बढ़ते तनाव के बीच यूक्रेन के कीव से लोगों का पलायन जारी है। अमेरिकी खुफिया एजेंसी पहले ही चेतावनी दे चुकी है कि रूस की रणनीति सबसे पहले कीव पर हमला करने की है। इस वजह से कीव से लोग पलायन कर रहे हैं।
अभी ये सिचुएशन बहुत मुश्किल है रूस की वजह से, क्योंकि ये यूक्रेन का क्राइसिस नहीं है, ये रूस का क्राइसिस और ये पहली बार नहीं है।
रूस और यूक्रेन के बीच तनाव खतरनाक स्तर पर है, तभी भारत ने अपने लोगों को वहां से निकालने की एडवाइजरी जारी कर चुका है। यूक्रेन में बड़ी संख्या में भारतीय छात्र पढ़ते हैं। मौजूदा संकट में उनकी सुरक्षा बड़ी चिंता बनी हुई है। अब उन्हें यूक्रेन से निकालने के लिए भारत ने एयर इंडिया के जरिए बाईस, चौबीस और छब्बीस फरवरी को विशेष उड़ानों की व्यवस्था की है। यूक्रेन में भारत का दूतावास भी फिलहाल एक्टिव मोड में है।
भारत सरकार ने अब एक एडवाइजरी जारी की है इंडियन एम्बेसी ने कि बच्चों को, भारतीय छात्र छात्राओं को अब भारत जाना चाहिए।
जी, मेरा नाम मालविका है। मैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी में फर्स्ट ईयर मेडिकल स्टूडेंट हूँ और फिलहाल तो हमें किसी को भी डर नहीं लग रहा है, लेकिन घर वाले आ, इंडिया में परेशान हो रहे हैं because media जो भी दिखा रहा है वो काफ़ी उन पर असर कर रहा है और ऑब्वियसली वो लोग काफ़ी परेशान हैं।
तो आ, क्या आप घर जाना चाहती हैं या यहीं रहना चाहती हैं?
जी, अगर सिचुएशन अगर ज़्यादा सीरियस हुआ तो मैं भी घर, घर जाना चाहूँगी।
जी, मेरा नाम शारन है। मुझे लगता है कि अभी तक कोई ऐसा डर डरने वाली बात है नहीं अभी यहाँ पे, बट अगर सिचुएशन बुरा हो जाता है तो फिर हमें जाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि हमारे पेरेंट्स का दबाव हम पे हो जाता है कि नहीं, न्यूज़ पे ये दिखा रहे हैं तो हमें जाना पड़ेगा, तो इसलिए हम चले जाएंगे आफ्टर सम टाइम।
कुछ भारतीय छात्र अपने वतन लौटे भी हैं। उन्हीं में से एक हैं वडोदरा की आस्था सिन्हा, जो पिछले दिसंबर में ही मेडिकल की पढ़ाई करने यूक्रेन गई थीं, लेकिन हालात बिगड़े तो वो वापस चली आईं।